हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और आज हम जो सब्ज़ी बनाने वाले हैं वो खाने में तो टेस्टी और लाजवाब है ही, साथ के साथ इसकी तासीर भी बहुत गर्म है। तो जितनी ठंड पड़ रही है, अगर आप इस सब्ज़ी को बनाएंगे तो सर्दी से भी बचे रहेंगे, और अगर आपके पैरों में दर्द वगैरह है तो उसमें भी ये फ़ायदा ही करेगी आपको। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं अभी इसको। और आज आपको मैं दिखाती हूँ इसका टेक्सचर कितनी अच्छी है, मतलब वाह वाह, देख के ही खाने का मन कर रहा है ना, मुंह में पानी आ रहा है देखते ही इस सब्ज़ी को। तो चलिए अब शुरू कर लेते हैं देर ना करते हुए। तो हमने एक पैन में ऑयल ले लिया है और इसमें हल्का सा इसको हम गर्म होने देंगे पहले। और गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे एक दालचीनी का टुकड़ा, एक हरी इलायची, दो लौंग और एक छोटा सा तेज पत्ता। और इसको हल्का सा भुनने के बाद हम इसमें मोटी मोटी कटी हुई प्याज डाल देंगे। और प्याज को बिल्कुल भी ब्राउन नहीं करना है। तो अभी हम इसको एक साथ ही सारे मसाले इसमें डाल रहे हैं। मोटा मोटा अदरक भी हमने काट के डाल दिया है। और इसी में हमने एक मिर्च के दो टुकड़े कर लिए हैं, तीन मिर्च मैंने डाली हैं तो मिर्च भी हमने डाल दिया है। हल्का सा इसको हिला लेंगे और इसी में डाल देंगे प्याज और टमाटर। और आप ये मत सोचना कि प्याज कच्चे हैं साथ के साथ टमाटर डाल लिए, और प्याज और टमाटर फुदक फुदक के बाहर आ रहे हैं सब्जी में से, इन्हें पकना नहीं है। तो अभी हम इन्हें सॉफ्ट कर लेंगे, ये तो मजाक था। तो सॉफ्ट करने तक हम इन्हें पकाने हैं। और ये मैंने सारे इस तरह कच्ची प्याज में ही टमाटर डाल दें, क्योंकि मैं इस मसाले को दोबारा से भूनने के लिए डालूंगी तो तब ये अच्छे से पक जाएगा। फ़िलहाल मुझे इनको हल्का सा सॉफ्ट करना है, जो इनके कच्चे पल की स्मेल है ना, बस वो निकल जानी चाहिए। तो अभी ये भुन गए हैं, तो मैंने गैस ऑफ ही नहीं करी है अभी, ऐसे खुली छोड़ रखी है। और मैं इसी पैन में डाल दूंगी। ये मैंने methi ली है, एक पाव methi के मैंने पत्ते पत्ते लिए हैं। डंडी का यूज हम इसमें नहीं करेंगे methi का। तो पत्ते पत्ते निकाल के मैंने बारीक काट के धो के रख लिए थे छलनी में, तो वो मैंने डाल दिए इसमें। थोड़ा सॉफ्ट कर लूँगी। इसमें मैंने घी तेल कुछ नहीं डाला है, जो पैन में लगा हुआ था उसी में ये सॉफ्ट हो जाएंगे। और जब तक मैंने मसाला भी पीस के रेडी कर लिया है। और लीजिए जी, methi भी सॉफ्ट हो गई है। दो मिनट के लिए ढ-, ढक दीजिए आप इसको। और सॉफ्ट होने के बाद methi बिल्कुल थोड़ी सी हो जाती है। तो दोबारा से तेल गरम कर लिया, उसी पैन में जीरा डाल दिया और हींग डाल दिया। हींग डालने के बाद मैंने जो मसाला पीस के तैयार किया था ना, वो अब डाल दिया है। तो अब मैंने डाला है मिर्च और थोड़ा सा डाला है किचन किंग मसाला, सूखा धनिया और हल्दी। स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक भी डाल देंगे। आप चाहे तो नमक बाद में भी डाल सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। तो स्वाद के अकॉर्डिंग मैं नमक डाल दिया और अच्छे से इसको हम पका लेंगे अब। तो इसलिए मैंने प्याज को पहले नहीं भुनना था पूरा अच्छे से, बस सॉफ्ट किया था क्योंकि मुझे मसाला दोबारा से भूनना था। तो अब ये ढक के कुछ देर पकाने के बाद ऑयल अलग हो गया है मसाले से, लेकिन फिर भी थोड़ी देर हम इसको और पकाएंगे ताकि सब्जी का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आए।
और ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनी थी। और हमने जो मेथी अब सॉफ्ट करके रखी थी ना, वो इसमें डाल देंगे। और अभी मैंने साइड में मटर भी उबलने के लिए रख दिए थे, तो वो ये एक कटोरी मटर है, वो भी उबल के तैयार हो गए थे, तो वो भी मैंने इसमें मिक्स कर दिए हैं। और पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, आपको पतली रखनी है ज़्यादा पानी डाल लीजिए, और अगर आपको गाढ़ी रखनी है तो कम पानी डालिए, वो आपकी खुद की चॉइस है कि आप कैसी रखना चाहते हैं। तो मैंने बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाला है क्योंकि बच्चे पराठे के साथ खाएंगे तो उन्होंने कहा ज़्यादा पतली मत बनाना। और अब हम इसमें डाल लेंगे मेन चीज़, ये है घर के दूध की मलाई, जो मैंने एक दिन के दूध की मलाई जो इसमें डाल दी है, मतलब तीन से चार चम्मच ये मलाई है। और ये इसको बहुत ही रिच टेस्ट देगी, इसी से इसका मेन फ्लेवर आएगा क्योंकि इसका नाम ही मेथी मटर मलाई है। तो लीजिए जी, बन के तैयार है। और टेक्सचर देख सकते हैं आप सब्जी का, बिल्कुल होटल जैसी बन के तैयार हुई है। खाने में भी इतनी ही लाजवाब थी। थोड़ा सा हरा धनिया डाल के गार्निश कर लेंगे और आपकी सब्जी एकदम तैयार है खाने के लिए गर्मा गर्म। तो पराठे के साथ आप सर्व करिए। सर्व करते समय थोड़ी सी मलाई डाल सकते हैं, मैंने डाल दी है। अब पायल को टेस्ट करवाती हूँ, वो कैसी बता बताएगी। वैसे तो खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, पूरी किचन में इसकी खुशबू होगी थी। और आप देख भी सकते हैं कितनी टेस्टी लग रही है। तो अभी पायल से पूछते हैं कैसी बनी है। देखो, तो आप भी बनाइए और अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना और channel पे पहली बार आए हैं तो channel को सब्सक्राइब कर लेना। और एक बार ज़रूर से बना के देखना methi matar malai मेरे तरीके से जैसे मैंने बनाई है। फिर मिलते हैं, राधे राधे।